शाज़पूर जिले के काला विपल की क्रशी उपज मंडी में हम्माल तुलावटियों और किसानों ने पीने के पानी को लेकर हंगामा किया उनका कहना है कि हम क्या इंसान नहीं है हमें पीने के लिए गंदा पानी क्यों दिया जा रहा है काला पिपल क्रशी उपज मंडी में हम्माल तुलावटी और किसानों ने पीने के पानी को लेकर हंगामा किया साथ ही क्रशी समीती पर आरोप लगाते वे कहा कि मंडी समीती के और से जोग पीने का पानी दिया जाता है उस टंकी की कई दिनों से सफाई नहीं हुए और जिससे पीने का पानी बदबुदार हो गया है तो वहीं मंडी करमचारियों और व्यापारियों के लिए आरो का पानी आता है और बाकी लोग गंदा बदबुदार पानी पीने को मजबूर है और जब इस विशे को लेकर मंडी प्रिभारी से चर्चा की गई तो प्रिभारी सोराश्टी ने बताया कि उन्होंने टेंकी की सफाई भी कराई है और पानी टेंकर से डलवाया जाता है अच्छा और मंडी समयती वाले जान पंति यह पानी बतलब किसान और आपको लिए यह पानी वाज़ा इस ने अभी तुलाई और माली दोनों बंद कर दी उसको लेकर क्या कहने जाओगी क्या समझ्चा है आपकी पानी की समस्था साथ घंक भी समक होगे हैं यह पर है है और चेरे उसमें लिपiddave कि विए असमें ही वह फ्र्द्वर के वार्व ही पूरा पानी कि वानियू खर्मत प्रदेश की लेश जबपूर से भगवान सी अहिरवारी की रिपोर्ट